Welcome back to my YouTube channel guys. आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो है नवंबर मंथ की complete prediction video with tips and tricks. तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं कहना चाहूँगी preparation come first and prediction is candy, to so take it as a guess work. अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो मंथ की फर्स्ट डेट है वो है सिक्स नवंबर। उस दिन डे होगा सैटरडे और उस दिन सिर्फ एकेडमिक वालों का एग्ज़ाम होगा। जैसे कि जो लिसनिंग का लेवल उस दिन आ सकता है वो होगा इजी टू मॉडरेट, और पास्ट टू मंथ से लेवल लिसनिंग का इजी टू मॉडरेट ही आ रहा है मंथ की फर्स्ट डेट में। और जो रीडिंग का लेवल आने के चांसेस हैं वो मॉडरेट होंगे, बिकॉज एक डेफिनेटली लेवल आएगा, मतलब मॉर्निंग स्लॉट में अगर नहीं आता तो इवनिंग स्लॉट में डेफिनेटली लेवल मॉडरेट आ सकता है, बट ये मॉर्निंग या इवनिंग में एक लेवल डेफिनेटली आएगा जो मॉडरेट लेवल की रीडिंग होगी। अगर आप डिटेल में क्वेश्चन टाइप भी देखना चाहते हैं तो उसकी प्रेडिक्शन वीडियो मैं जल्दी ही अपलोड करूँगी। तो अब हम बात करते हैं जैसे कि जो लिसनिंग में क्वेश्चन टाइप आ सकते हैं, जैसे कि लिसनिंग में आपको आ सकते हैं एम सी क्यूज़ आ सकते हैं, आपको फिलअप्स आ सकती हैं, और साथ ही साथ आप रीड लिसनिंग के जो मोस्ट कॉमन वर्ड्स रिपीट होते हैं लिसनिंग में लिसनिंग में एग्ज़ाम में, आप वो वाली वीडियोस भी जाकर मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। अब हम आगे बात करते हैं 11 नवंबर के बारे में। 11 नवंबर को डे होगा थर्सडे, और उस दिन एकेडमिक और जीटी दोनों का एग्ज़ाम होगा, और जीटी का उस दिन फर्स्ट फर्स्ट एग्ज़ाम होगा। और लिसनिंग का लेवल आने के चांसेस हैं ईजी, बिकॉज बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि लिसनिंग ईजी ही आएगी, और रीडिंग एकेडमिक वालों की जो रीडिंग आएगी वो होगी इजी टू मॉडरेट, और जो जीटी की रीडिंग आएगी वो इजी ही होगी, डेफिनेटली इजी होगी। और उस दिन जो क्वेश्चन टाइप आ सकते हैं आपको, जैसे कि एम सी क्यूज आएंगी, लिस्ट ऑफ हेडिंग आ सकते हैं, ट्रू फॉल्स नॉट गिवन आ सकते हैं, साथ के साथ आपको ब्लैंक्स भी आ सकते हैं। मैं इसके साथ ये भी कहना चाहूँगी कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको यहाँ और भी काफ़ी सारी वीडियोस देखने को मिलेंगी। अब हम बात करते हैं थर्ड डेट का। दो जो थर्ड डेट है वो है ट्वेंटी नवंबर। उस दिन जो डे होगा वो होगा सैटरडे, और उस दिन एकेडमिक और जीटी दोनों का एग्ज़ाम होगा। और उस दिन जो लिसनिंग आएगी वो होगी लेवल इजी टू मॉडरेट, और जो रीडिंग आ सकती है वो जो रीडिंग का लेवल आ सकता है उस दिन रोजे वो होगा easy to moderate plus level का। रीडिंग उस दिन ना ही बहुत ज़्यादा इजी आएगी, ना ही उस दिन रीडिंग बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट आएगी। वो रीडिंग का जो लेवल होगा वो इंटीमीडिएटेड लेवल होगा। और इसके साथ मैं आपको ये चीज़ कहना चाहूँगी कि आप रीडिंग की मेरी मास्टर वीडियो जाकर चेक कर सकते हैं, वहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें हैं जो पता चलेंगी। साथ ही साथ जो वेबसाइट मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगी वो वेबसाइट है Ielts fever dot com, training online dot com और मिनी Ielts. ये तीन वेबसाइट हैं जहाँ से मोस्टली जो रीडिंग पैसेजेस आते हैं। बट रीडिंग पैसेजेस तो रोज़ आते ही आते हैं, साथ के साथ नाइनटीन मतलब कि मैंने जो चीज़ खुद देखी है कि most of the time IELTS fever dot com में से रीडिंग पैसेज रीडिंग पैसेजेस उठाए जाते हैं। बट जो क्वेश्चन टाइप होते हैं, जो उसमें जो क्वेश्चंस होते हैं वो क्वेश्चंस चेंज कर दिए जाते हैं, तो प्लीज़ आंसर्स को क्रैम मत कीजिएगा। साथ ही साथ आप मेरे writing task one and two के टेम्पलेट वीडियो भी जाकर चेक कर सकते हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं राइटिंग में। अब हम बात करते हैं 27 November के बारे में, जो मंथ की लास्ट डेट है। उस दिन डे होगा वेडनेसडे और उस दिन एकेडमिक और जीटी दोनों का एग्ज़ाम होगा और उस दिन जो रीडिंग आ सकती है वो होगी मॉडरेट और जो लिसनिंग आएगी वो होगी ईजी टू मॉडरेट। जैसे कि रजे लिसनिंग में आपको आ सकते हैं फिलिप्स आ सकते हैं, मैप आ सकता है, पॉसिबिलिटी है कि मैप आ सकता है। क्वेश्चन डिपेंड करेगा, जब एग्ज़ाम डेट नियर होगी तो तो मैं कंप्लीट प्रेडिक्शन डालूँगी इन डिटेल में कि कितने क्वेश्चन टाइप आ सकते हैं ये वाले। और जो रीडिंग में बात करें तो रीडिंग में आपको एम सी क्यूज़ आएंगे, फिलअप्स आएंगे और जैसे कि एम सी क्यूज़ में आपको क्या हो सकता है कि 10 एम सी क्यूज़ आपको ईजी आ सकते हैं, जिसमें से 5 एम सी क्यूज़ आपको ट्रिकी थोड़े से लग सकते हैं। जैसे कि रजी ये सारी चीज़ें थी जो मैं आपको बताना चाहती थी। साथ के साथ के साथ रजी आप मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ आपको एग्ज़ाम वाली रीडिंग अपलोड की जाती है, तो आप वहाँ से रीडिंग ले सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। और साथ ही साथ आप मेरे को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। And thank you for watching.